नमस्कार, मैं हूं राजेंद्र धमीजा। अब तक मैं आपको सभी नौ महादशाओं तथा प्रत्येक mahadasha की सभी अंतर्दशाओं के फल का विवरण दे चुका हूं। इस तरह यह नब्बे से अधिक वीडियो में पूरा विवरण मैंने अपलोड कर दिया है। अब मैं आपको कुछ अंतर्दशाओं के समय मिलने वाले फल के बारे में अति महत्वपूर्ण और गोपनीय सिद्धांतों की जानकारी देने जा रहा हूं, जो बहुत ही उपयोगी सिद्ध होती है। आप इसे ध्यान से सुनें, समझें और लागू करने का प्रयास करें। हम जानते हैं कि सूर्य और मंगल बल देते हैं, चंद्र शांति देता है, बुध बुद्धि, शिक्षा और व्यवसाय में सफलता देता है, गुरु विस्तार देता है, शुक्र सौंदर्य और दाम्पत्य सुख देता है, शनि मेहनत करवाने वाला ग्रह है, राहु और केतु भ्रमित करते हैं और अपना फल अचानक ही देते हैं। अब कुछ अंतर्दशाओं की बात करते हैं। यदि राहु में शुक्र या शुक्र में राहु की antardasha चल रही हो और व्यक्ति की आयु विवाह योग्य है तो उसका विवाह हो जाता है, चाहे इन ग्रहों का जन्मपत्री में विवाह भाव से संबंध हो या न हो। अगर विवाह हुए काफी समय हो चुका है और इनमें से किसी एक ग्रह पर कोई दुष्प्रभाव है तो ये अंतर्दशाएं विवाह में बाधा उत्पन्न करती हैं और तलाक आदि की स्थिति बन जाती है, इसलिए सावधानी की आवश्यकता होती है। यदि राहु में केतु की antardasha चल रही हो तो कुत्ते या जंगली जानवर द्वारा काटे जाने का अंदेशा बना रहता है। पेट में भी अक्सर कोई खराबी या फोड़ा आदि हो जाता है। राहु में चंद्र की दशा हो या शनि में चंद्र की दशा हो और जन्मपत्री किसी महिला की हो तो उसके बीमार होने की संभावना बन जाती है। सूर्य में केतु की antardasha हो तो हृदय रोग से बचने के लिए उपाय करना आवश्यक होता है। सूर्य में राहु हो तो ग्रहण दोष के कारण व्यक्ति परेशान होता है। सूर्य में मंगल की antardasha हो या मंगल में सूर्य की antardasha हो तो व्यक्ति को अग्नि व बिजली से भय होता है, शॉर्ट सर्किट या परेशानी संभव होती है। ऐसी दशा आने से पहले ही अपने घर की बिजली की तारें आदि चेक करवा लें ताकि बाद में परेशानी ना हो। सूर्य में केतु व मंगल में केतु की antardasha में भी अग्नि से भय हो जाता है। राहु में शनि की antardasha हो या शनि में राहु की antardasha हो, व्यक्ति को निराशा मिलती है। ऋण, रोग व शत्रु परेशान करते हैं। काम में बिना किसी कारण रुकावट आती है और व्यक्ति यह समय हताश और निराश होकर गुजारता है।
सूर्य में चंद्र की antardasha हो या चंद्र में सूर्य की antardasha हो, व्यक्ति न तो प्रगति कर पाता है और न ही पहले जैसा परिणाम उसे मिलता है, यद्यपि उसकी मेहनत में कोई कमी नहीं होती। गुरु ग्रह की antardasha हो और गुरु दसम स्थान में बैठा हो तो व्यक्ति को हमेशा तारीफ और धन्यवाद ही मिलेगा, धन नहीं मिलेगा। वह सबके लिए कल्याणकारी बना रहेगा, स्वयं के लिए नहीं। जन्मपत्री में यदि सूर्य व चंद्र एक साथ हों तो भी व्यक्ति सबके लिए कल्याणकारी और मार्गदर्शक होता है। वह अपना भला नहीं कर सकता। उसमें संन्यास व विरक्त की भावना अधिक होती है। ऐसे में यदि antardasha योग कारक हो तो कुछ अच्छे परिणाम भी मिल जाते हैं, अन्यथा ऐसा व्यक्ति अपनी मेहनत का फल भी नहीं मांगता। antardasha का स्वामी ग्रह यदि उनतीस या तीस अंशों पर हो तो antardasha के अंत में परिणाम मिलते हैं, परंतु बहुत ही कम मिलते हैं। यदि ग्रह जीरो या एक अंशों पर हो तो पूरी antardasha के समय निरंतर मेहनत करने के बावजूद भी परिणाम संतोषजनक नहीं मिल पाते। नीच ग्रह की antardasha में अचानक अथवा परेशान करने वाले परिणाम अधिक मिलते हैं। अगर नीच भंग हो तो पहले विपरीत परिणाम मिलते हैं और बाद में अच्छे मिलते हैं। यदि जन्मपत्री में केमद्रुम योग हो तो परिणाम मेहनत की तुलना में बहुत कम मिलते हैं। मानसिक अशांति व अस्थिरता के कारण ऐसे व्यक्ति अपना काफी समय खराब करते हैं। ऐसे और भी अनेक योग हैं जिनका व्यवहार में फल बड़ा विचित्र होता है। यदि आपको किसी विशेष जानकारी की आवश्यकता हो तो आप कमेंट्स में नोट कर सकते हैं। मेरा कार्यक्रम अंत तक ध्यान से देखने और समझने के लिए धन्यवाद। मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें व शेयर अवश्य करें ताकि आपको व आपके मित्रों को ज्योतिष संबंधी महत्वपूर्ण जानकारी समय पर मिलती रहे। बहुत बहुत धन्यवाद।